अपके साथ रूपॉली विदान सभा में उपचुनाव हैं और इस उपचुनाव को लेकर के इंडिया गट बंधन में घामसान जा रही है क्योंकि एक तरफ लालो प्रशाद यादव ने अपनी पाटी यानि राजत की तरफ से उमिद्वार को उतारने से मना कर दिया है तो वहीं दूसरे तरफ पपो यादव का कहना है कि वहां से कॉंग्रेस का उमिद्वार जो है वो उतरे अब ऐसे में रुपॉली विधान सभा उप चुनाव को लेकर क्या महागट बंधन में तूट पड़ सकता है क्योंकि यहाँ पर कॉंग्रेस और वामदल आमने सामने भले लालो प्रशाद यादो पीछे हट गए हो लेकिन कॉंग्रेस और वामदल आमने सामने कॉंग्रेस के तरफ से पपो यादव अड़े हुए तो वहीं दूसरे तरफ वामदल लुक वाले जो नेता है तमाव वो अपने तरफ से अड़ी विधान सभा उप चुनाव में एक बार फिर एंडिये बना महागट बंधन का शक्ति परिक्षन होने जा रहा है दलिय प्रतिद्वन्दिता के बीच निर्दलियों की चुनावती के बीच इस बार रुपॉली विधान सभा का उप चुनाव काफी रोचक होने जा रहा है हाला कि एंडिये की तरफ से जदियू ने अपने उमिदवार का नाम आगे करके पहली चाल चल दी है एंडिये के रणनितिकारों ने एक कदम आगे बढ़ते नो केवल ये फैसला किया कि वो कौन दल चुनाव लड़ेगा बलकि उमिदवार के नाम तक की घोशना कर दी गई जदियू के रणनितिकारों ने एक प्रेस वार्टा आयोजित कर ये बात कहा डाला कि पुर्णिया की रुपॉली विदानसभा शेत्र के उप्चुनाव में पुर्व विदायक बीमा भारती का विकल्प कालाधार मंडल बनाए जा रहे हैं ग्यात हो कि जदियू विदायक बीमा भारती ने पार्टी से स्तिफा देकर राज़त की टिकेट पर पुर्णिया लोगसभा शुनाव लड़ा और हार गई इस वज़ा से अगले महीने की दस तारीक को रुपॉली विदानसभा का उप्चुनाव होने जा रहा है महागडबंधन सुत्रों की माने तो रुपॉली विदानसभा उप्चुनाव से राज़त चुनाव नहीं लड़ने जा रहा है महागडबंधन नरितित्व यहां से CPI की उमिद्वार को उतारने जा रहा है पर अभी तक कोई नाम घुशित नहीं हुआ है रुपॉली विदानसभा से अभी निर्दली उमिद्वारों की भूमी का एहम होने जा रही है और ये उमिद्वारी एंडिय और महागडबंधन से नराज निता की विरोध में होने की कारण होने जा रही है इंडिय के तरफ से नराजगे का बीड़ा लोजपा के पुर्व विधायक शंकर सिंग ने उठाया है निता संकर सिंग को जब ये पता चला कि रुपॉली सीट जद्यू के हिस्से में चली गई तो उन्होंने लोजपा से इस्तिफा दे दिया और निर्दल्य चुनाव में उतरने का ऐलान कर दिया निर्दल्य उमिद्वार होने वाले संकर सिंग फरवरी 2005 विधान सभा चुनाव में बतौर लोजपा उमिद्वार विमा भारती को हराया था लोजपा उमिद्वार संकर सिंग को तब 2,57,017 मत मिले थे साल 2020 के विधान सभा में संकर सिंग ने दल्य लड़े पर विमा भारती से हार गए इधर महागडबंधन में ये तैख हुआ है कि एसीट CPI को दी जाएगी इससे नराज विमा भारती के पती अवधेश मंडल ने ये घोशना कर दी हलाकि अभिना मांकन करने की घोशना नहीं किये हलाकि पूर्णिया के सांसत पपू यादव ने ये कह कर महागडबंधन की धड़कन बढ़ा दी कि रुपॉली से कॉंग्रेस उमिद्वार दे कि कॉंग्रेस पार्टी वहाँ से अपना उमिद्वार खड़ा करें ये संभव नहीं दिख रहा है हलाकि लालू यादव के खिलाफ कॉंग्रेस जाने की हिम्मत कर सकती है या नहीं ये तो भविश ही तय करेगा देखे निर्दलियों मिद्वारों से अभी सब को डर है क्योंकि सबसे बेस्ट और सबसे बड़ा एक्जेम्पल अगर देखे तो वो है पूर्णिया जहां पूर्णिया में विमाभारती को जिताने के लिए तो जिस्वी आदव ने अपने सारे दमखम लगा दिये तो वहीं दूसरे तरफ इंडिये प्रत्यासी को जिताने के लिए खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी भी पूर्णिया में जनसभा को संबोधित करने चले आए लेकिन बावजुद इसके नहीं इंडिये के तरफ से संतोष को स्वाहा जीते और नहीं इंडिया गडबंधन की तरफ से राज़त प्रत्यासी विमाभारती जीती अगर जीता कोई तो वो निर्दलिये प्रत्यासी पप्पु यादा तो अब जो है विधान सभाव उप्चुनाव होने वाले हैं और विधान सभाव उप्चुनाव में भी निर्दलिये प्रत्यासी उतरने वाले हैं अब इन निर्दलिये प्रत्यासीों से डर तो सबको है क्योंकि एक तरफ एंडिये की तरफ से कालाधार मंडल चुनावी र झाल झाल